Hello friends, welcome to another video of stock market. Friends, SBI State Bank of India की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों के फाइनेंशियल रिजल्ट्स है जो कि आज के इस वीडियो हम एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस स्क्रीन पे आपको स्टैंड अलोन और कंसोलिडेटेड दोनों फाइनेंशियल रिजल्ट साथ में शो कर रहे होंगे और करोड़ में नंबर्स दिए गए। पहले स्टैंड अलोन कवर करेंगे। यहाँ पे इनकम जो कंपनी का निकल के आया है इस बार का अगर देखिएगा तो यहाँ पे इनकम जो 88,733 करोड़ का है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 74,988 करोड़ था और सितंबर 21 क्वार्टर में 77,689 करोड़ का इनकम था। कंपनी का income quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। लेकिन प्रॉफिट्स की अगर बात करें तो यहाँ पे 13,264 करोड़ का प्रॉफिट है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 6,068 करोड़ का प्रॉफिट था और सितंबर 21 क्वार्टर में 7626 करोड़ का प्रॉफिट था। कंपनी का profits quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस यहाँ पे कंपनी का अगर देखिएगा तो 14.86 रुपीज़ का है, पिछले क्वार्टर पिछले साल की कंपनी में तेजी आई है। गाइस एक बैंक सेक्टर जिसमें दो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रोविजंस और एनपीए। प्रोविजंस यहाँ पे कंपनी जो है सो किस तरह से इंपैक्ट डालती है तो यहाँ पे मैं आप, आपको भी बताऊंगा गाइस। यहाँ देख सकते हैं, पहले से पहले प्रोविजंस की बात करें कितनी यहाँ पे देना पड़ा, तो कंपनी को जो प्रोविजंस इस बार पे करना पड़ा 3038 करोड़ का प्रोविजंस कंपनी को पे करना पड़ा है, जो कि पिछले क्वार्टर के कंपेयर में बहुत ही यहाँ पे डाउन देखने को मिला, बहुत अच्छी बात है। लेकिन पिछले साल के कंपेयर में बहुत ज़्यादा डाउन देख, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ, इसके कारण कंपनी का प्रॉफिट्स में गिरावट देखने को मिल रही है। अब हम लोग यहाँ पे इसी कारण गाइस प्रॉफिट्स में कुछ खास ग्रोथ देखने को नहीं मिला है इनकम के अकॉर्डिंग। ईपीएस यहाँ पे तो देख सकते हैं अच्छी ग्रोथ हुई है। अब इसका एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है एनपीए। तो गाइस यहाँ पे एनपीए जो कंपनी का है 3.52% का है, जो कि पिछले क्वार्टर पिछले साल के कंपेयर में डाउन देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं एनपीए कंपनी का बहुत ही शानदार डाउन होते हुए नजर आ रही है। अब कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स को कवर करें तो कंपनी का जो इनकम है यहाँ पे देख सकते हैं one lakh fourteen thousand seven hundred eighty two crore का इनकम है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में ninety four thousand five hundred twenty four crore का इनकम था और सितंबर 21 क्वार्टर में one lakh one thousand four one hundred forty three crore का इनकम था। कंपनी का income quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रही है। प्रॉफिट्स कंपनी का अगर देखें तो कंपनी की जो प्रॉफिट्स इस बार निकल के आया है देख सकते हैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड जो कंपनी का है 15,017 करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 7528 करोड़ था। सितंबर 21 क्वार्टर में 9131 करोड़ का प्रॉफिट था। Profit quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस कंपनी का 16.53 रुपीज़ का है, पिछले क्वार्टर पिछले साल के कंपेयर में ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रहा है। तो गाइस यहाँ देख सकते हैं कंपनी के स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों के फाइनेंशियल रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे ट्रेजरी ऑपरेशन, कॉर्पोरेट या होलसेल बैंकिंग और रिटेल इंश्योरेंस बिजनेस और अदर बैंकिंग ऑपरेशंस अनएलोकेटेड, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट करती है। ये वाली स्टैंडअलोन पोर्शन में देख सकते हैं यहाँ पे अच्छी रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। सेगमेंट वाइज रेवेन्यू बहुत ही शानदार ग्रोथ हुआ है। अब कंसोलिडेटेड की बात करें तो कंसोलिडेटेड में भी आप देख सकते हैं गाइस बहुत ही शानदार यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट किया है सेगमेंट वाइज में। तो गाइस अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.